सोलन के मंदरों में नवरात्रों पर भक्तों की भारी भीड सुभा से ही जुटनी अरंब हो गई थी विशेशता सोलन की देवी शूलनी देवी में जिसकी दया द्रिस्टी से सोलन शहर विकास की उचाईयां चूरा है और आपदा सोलन शहर से कोसन दूर रही है इस मंदर में सुभा से भक्तों की तांता देखा गया है आपको बता दे कि शूलनी देवी जिसके नाम पर शहर का नाम सोलन पड़ा है यहां के निवासियों का मा शूलनी पर अटूट भी स्वास है मंदिर में भक्तों ने कहा कि बै जो भी सच्चे दिल से मां शूलनी से मांगते हैं बै मुराद माता पूरी करती है उन्होंने बताये कि माता के मंदिर में लोग दूर दूर से दर्शन करने आते हैं शिमला और हर्याना से आयो हुए लोगों ने बताये कि बै काफी सालों से शुलनी देवी माता की मंदिर में नवरात्रों पर अवश्य आते हैं उन्होंने बताये कि उनके बिगडे काम माता ने बनाये थे इसलिए उनके रों-रों में शुलनी माता वस्ती है काफी कामना पूरी होई, आज सब को जो भी आना माता के दयास है। मेरा नाम यश्पाल मदान है मैं मजल पुली से इंस्पेक्टर रिटायर्ड हूँ दो साल हो गया है मुझे रिटायर्मेंट लिए हुए और शिमला रहते हैं और हर साल यहां चुलनी माता के मंदिर में क्योंकि इसकी ऐसी मानता है कि यहां पर जो भी कोई अपनी मनत मानता है पूरी होती है तो इसलिए हर साल अम्यान अवरात्रों के दिनों में यहां दर्शन करने माता के आते हैं दूर दूर से लोग आते हैं यहां पर अपनी मर्दमान के लिए क्योंकि शुलनी माता जो है सोलन की स्थाई देवी है जो कि सोलन का नाम ही शुलनी माता के नाम से ही माता मंदिर की बहुत ही कृपा है माता रानी की यहां बहुत दूदूर से भगत आते हैं माता के दर्शन के लिए माता सबकी मनोकामना पूरी करती है यहां आकर हमें मन का सकूल शांती मिलती है माता रानी सबको पे कृपा बनाए रखे पात्री शुरू होते ही माता रानी के म अंदिर में काफी लंबी भीड सुबे से शाम तक काफी भक्तों का तांता लगा रहता है